करोका आज को सजा असलील वीडियो बना कर किया था वाइदर गाजियाबाद में पैसिफिक मॉल में सेक्स रैकेट का भांड़ा फोर्ड तीन घंटे चली रेट लखनव में आश्रम की प्रॉपर्टी के लिए महिला की हत्या मेंत की बेटी दामाद और नाती ने किया मड़ नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इक्षा भारगौ स्वागत है आपका प्राइम उत्तर प्रदेश में तो रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर तो उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव संपन होने के बाद अब भारती जंता पार्टी आगामी लोगसभा चुनाव की तयारियों में जुट गई है बिजेपी ने इस बार यूपी की सभी 80 लोगसभा सीटों को जीतने का लक्ष रखा है इस लक्ष को पूरा करने के लिए पार्टी एक महीने तक महा जन संपर का अभ्यान चलाने जा रही है तो वहीं अब बिजेपी की तयारी सरकार के कुछ मंतरियों को लोगसभा चुनाव लड़ने की भी मानी जा रही है माना जा रहा है कि बिजेपी निकाय चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने वाले सरकार के कुछ मंतरियों को लोगसभा चुनाव में उमिदवार बना सकती है मिशन असी को पाने के लिए बिजेपी उतरप्रदेश में लगातार अपनी तैयारियों में जुटी हुई है क्या लोग प्रियता है इसको लेकर पार्टी एक रिपोर्ट तैयार कर रही है खबरों की माने तो सरकार में कुछ बड़े चहरे लोगसभा चुनाव में अपनी ताल ठोक सकते है तो आपको बता दें लोगसभा चुनाव को लेकर अब एक्शन मोड में है बिजेपी वही अब लोगसभा चुनाव को लेकर एक मेगा प्लैन तयार कर रही है जो BJP आप इसको लेकर वो जन संपर्क अभ्यान चला रही है, हर जिले में, हर शहर में वो जन संपर्क अभ्यान चलाएंगी। ने इसके लिए अपनी तयारी भी शुरु कर दी है कुछ मंतरियों की उनके शेत्र में क्या लोग्प्रियता है इसको देखते हुए वो मैदान 125 अपनी नेताु को मैदान में उतारी नेताह को इस बात को देखते हुए कि किसे जिले में उनके मंतरी की लोग प्रियता देखी जारी है उसे इसाब से ही जो पार्टी है उसे देखते हुए जो अपने अधिकारी है जो अपने नेता है उन्हें मैदान में उतारी गए आपको पता दे वहीं लोगसभा चुनावों के लिए अपनी कमर कस चुकी है बिजेपी यूपी की सभी असिसीटों पर कबजा जमाने को लेकर पूरी तयारियों में जुटी है इसको लेकर पार्टी एक रिपोर्ट तयार कर रही है आपको बता दे खबरों की माने तो सरकार में कुछ बड़े चहरे लोगसभा चुनाव में अपनी ताल ठोक सकते हैं वहीं अब लोगसभा चुनाव में आपको कोई बड़ा चहरा भी देखने को मिल सकता है बिजेपी से बिजेपी अब लोगसभा चुनावों को लेकर एक बड़ी रणनीती तयार कर रही है वहीं अब इसको लेकर वो जो दिगज नेता है उन्हें उतारने की तयारी में है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ विभांशु जो चुके है तो के लोगसभा चुनाओं को लेकर भासीनतापाटी हर एक प्रयास कर रही है और मिसन अशकी के तहट उत्तर प्रदेश की 80 सीटो Hm असी लोकसभा सीटों को अपने पाले में करने के लिए हर एक मुम्किन प्रयास कर भी है इसको लेकर अगर बात की जा तो बीजेपी के अंदर में तमाम तरह की अभियान चलाए जा रहा है कारिक्रम रखे गए हैं जहां आपको बताएं कि केंद्र में मोदी सरकार के 9 साल पू निया कुमारी तक भारती जनता पार्टियों को नीतियों को बताते हुए नजवाएंगे वहीं बीजेपी अगर बात करें तो टिफिन पे चर्चा और चाय पे चर्चा के कारिक्रम को भी रखी है उसी क्रम में आपको बताएं कि उत्तर प्रदेश से अगर बात करें तो मिस और मसमी मंत्वी राकेश सचान के नाम को कही ना कहीं लोकसभा के उमिद्वार के तौर पर देखा जा रहा है ऐसे तमाम जो नेता हैं जो कहीं ना कहीं देखे तो प्रदेश की वाजनीती से निकल कर और देश की वाजनीती यानि की लोकसभा का चुनाओ लड़ेंगे और आन वाले दिनों में ऐसे तमाम जो उत्रफदेश के मंत्री हैं तमाम बिधायक हैं उनको सांसत के तौप पर चुनावी मैदान में बीजेपी उतार सकती इसको लेकर मास्टर प्लैन भी त्यार कर लिया गया है जिन सीटों पर सफलता हासिल नहीं कर पाई है ऐसे सीटों पर कही ना कहीं पुर्जोर लेप्रियास कर रही है कि अपने पाले में करें जैसे कि आपने कहा आगामी लोगसभा चुनावों को लेकर जो बीजेपी है वो कुछ दिगज नेताओं को उतार सकती है तो कौन-कौन से ऐसे नेता हो सकते है जिनको वो आगामी लोगसभा के लिए उतार सकती है जे बात की जाए तो पीड़ाब्लीडी मंत्वी जितिन प्रसाद और उत्तर प्रदेश के में सेमी मंत्वी राके सचान समित कई ऐसे बढ़े नेताओं पर कहीं न कहीं बीजेपी अपना दाओ लगा सकती है लोगसभा चुनाओं में और एक तरह से प्रमोशन होगा क्योंकि बात करें तो बीजेपी ने पहले ही इस बात को अस्वस्त कर दिया है कि असी सीटों पर चुनाओं लड़ते हुए नजर आएगी और असी सीट कहीं न कहीं अपने पाले में करेगी आपको बताएं कि अग दस महीनों का समय लोगसभा चुनाओं में बचा है और केंद्र सरकार के मंत्री प्रदेश के अंदर में और साथी साथ देश के अलग-अलग कोनों में जाकर जो 109 साल की नीती वही है भारती जनता पार्टी के जो विकास कारिये हुए हैं वो कही न कहीं पटल पर रव करतन बीजेपी है और साथी सबसे ज़्यादा कारेकरता हैं जो अब फिर कारेकरताओं की स्विंखला जो है उसमें इजाफा करने के लिए बीजेपी फिर सदस्ता अभियान शुरू करेगी और निसी तोर से चुनाओं में जहां बिपक्सी दल लगतार कहीं न कहीं तमाम करते हुए नजवारी बीजेपी दो हजार लोग सबाचनाओं को लेकर पूर जो महनत करते हुए नजवारी अब देखने वाली बात यह होगी कि विपक्सी दलों की जो एकता की बात की जारी है और वो बीजेपी एक तरब जहां अपने अभियान चिला जहां बीपक्शी अ हमेशा एक्टिव मोड में रहती है चुनावों को लेकर वाई कहीं न गई यही वज़ा रही कि उन्हें निकाय चुनावों में जीत मिली जे बिलकुल आपको बता दे कि बीजेपी एक की सक्रेटा है कि निकाय चुनावों में उतर प्रदेश के सत्वा नगर नगर निगम अपने पाले में करती है जिसके बाद अगर बात की जाए तो इस सुनावों को लोग सभा के सेमी फाइनल के तौर पर देखा जारा था और इ है भारती जनापाठी निकाय चुनाव में सबसे सक्री रही जहां सूबे के मुख्य मंत्री दर्जन असूपर सभाइ करते हैं उप मुख्य मंत्री जाकर सबकार की नीथियों को बताते हुए न स्थिर रहा और आपको बतादे कि उत्तर प्रदेश के प्रमुग विपक्सी दल समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष अखिले स्यादों महज पांच सभा करते हैं और अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या निकाय चुनाव से सबक लेकर और विपक्सी दल अ अब जो बिजेपी है वो एक्षन मोड में दिखाई दे रही है वह यूपी की मेजबानी में आज तीसरे खेलो इंडिया यूनिवरस्टी गेम्स का आगाज बीबीडी यूनिवरस्टी प्रांगण में किया जाएगा जहां पीएम मोदी वर्चुली मौजूद होकर इस आय जनकेश उबारम की घोशना करेंगे बताया जा रहा है कि 3 जून तक चलने वाले इस खेल महाकुम्भ में देश भर से 200 विश्विद्यालों से 4000 से अधिक खिलाडी किस खेलों में 1900 पदकों के लिए जोर आजमाईश करेंगे यह वही मौके पर यूपी के मुख्य मंतरी योगिया दितिनात केंदरी खेल एवं यूवा कल्यान मंतरी अनुराग ठाकुर खास महमान होंगे साथी घाटन समारों शाम 6 बच कर 50 मिनट परशुर होगा शुभंकर जीतू भी समारों का एक अभिन हिस्सा होगा तो आपको बता दे आज खेलों इंडिया का शुभारंब होने जा रहा है वही जो पियम मोदी है वो इससे वर्चुली जुडेंगे और इस गेम्स का शुभारंब करेंगे तो आपको बता दे आज खेलों इंडिया का शुभारंब होने जा रहा है वही अब इस गेम से कई जो प्रत्योगी है उन्हें फाइदा मिल सकता है आपको बता दे आगामी प्रत्योगिताओं को लेकर कही न कहीं इससे उनकी तयारी जो है वो और मजबूत हो सकती है इस खे पर मिनट तक चलने वाले समारों के दौरान जहां भारती सेना के बैंड द्वारा राष्टिगान प्रस्तुत भी किया जाएगा इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ विवेक जोड़ चुके हैं तो विवेक क्या कुछ इंतिजमात है इस समारों को लेकर देखिए इसा जिस तरीके से यूपी में खेलों के महाकुम की सुरुवात आज से शुरू हो चुकी है इससे में हम बाबू बनार सिदाथ बैंड मिंटर एकेडिवी पे हैं हम आपको बता दे कि यहां पे टेबल टैनिस और बैंड मिंटर के इवेंट्स जो है वह आयूजी हो रहा है आज साम को मुख्य मंत्री योगी आदितनात और केंद्री मंत्री अनुराग ठाकूर बीडी में मौझूद रहेंगे इसके साथ यही साड़े साथ बजे प्रदाम मंत्री नय नमोदी वर्च्वली माध्यम से इस खेलों इंडिया इंडिया का उत्गाटन भी करें यहां पर देख सकते हैं किस प्रकार के आयोजन जो हो रहा है तमाम सारे चीज़े आपको दिखा सकते हैं और इसका खेले उंडिया इंडिया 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 जो लोगों है वह एक बारा सिंगा है जिसको लोगों के रूप में बनाया गया है और देश के युवाओं को में इस अभागिता के लिए इस को जो है वो आयोजन किया जा रहा है उसके बाद से हम अब को बता दें कि लगतार जो है यह आयोजन तीसरी बार हो रहा है उत्ता प्रदेश के चार प्रमुख सहरों में इसका आयोजन किया जागा अगर बात करें तो राजदानी लखनव से आज से आयोजन सुरू हो रहा है उसके बाद गौतम बुद्धनगर गोरपूर वारण रसी में इसका समापन होगा ऐसा कहा जा रहा है कि समापन समारों के दिमप्रदाम मंतरी खुद वारण रसी में मौजूद होगी क्योंकि यह उनका संसदी छेत्र भी है अगर बात करी तो 208 पिस्विद्याला के कुल 47 से अधिक एसलीट जो है इस बड़े महाकुम के आयोजन में भाग भी ले रहे हैं और उसमें जो सभी जो एसलीट्स हैं वो अलग-अलग कुल 21 खेल के जो इवेंट्स हैं उसमें पाटिस्पेट करेंगे और अपने प्रदिबा का लोहा सभी के सामने मनवाएंगे अगर बात करें तो उत्ता प्रदेश राज़ानी लखनव में आजन सुरू हो रहा है उत्ता प्रदेश तक्रीबं 25 करोर से अधिक जनसंख्या वाला अच्छेतर है जहां पर युवाओं की जनसंख्या लगतार अधिक यहां पर बनी हुई है अगर बात करें तो यह देखा जा सकता है कि पुराने समय की एक कहावत थी कि पढ़ोगे लिखोगे तो होगे नवाब खेलोगे कुदोगे तो होगे खराब इस धारणा को इस पुरानी धारणा को खतम करता हुए तब बदे सरकार लगातार तीसरी बार खेलो इंडिया इनुश्ट्र उसके बाद ओलंपिक और नेशनल और तमाम तरह की जो एस याड़ खेले हैं उनमें देश का प्रदेश का प्रतिनी दितु करने का मौका मिलेगा हम बात करें तो उत्ता प्रदेश में कुल चार इवेंट होने हैं चार जगों पे लखनवू गौतम बुद्दनगर लेकिन एक इवेंट ऐसा होगा जो उत्ता प्रदेश के बाहर होगा और देश की राददानी लखनवू में कराया जाएगा तो मैं भाईशू माफ कीजेगा विवेक कहीं ना कहीं इस खेलों से जो प्रतिभाएं है वो बहार निकल के आएंगी और जो हमारे अगामी प्रतियोगिताएं हैं जो नैशनल स्टर पर खेल है उसमें कहीं ना कहीं सायोग मिलेगा लेकिन लगारतार तीसरी बार उत्तप्रदेश में इन खेलों का आयजन हो रहा है और उत्तपदे की सरकार लगातार खेलों में उत्त्विस प्रतिशन करने वालों को बढ़ावा भी दे रहे हैं चाहाँ वो खेल राजमंति गिरीश चंद्यादों हो या वो खेल लिदे की सरकार है वह लगादार खेलों को बढ़ावा दे रहें ताकि प्रतिभाएं खेलों के मादम से भी निकल के सामने आए यह आप यूपी बैमिंटन अकैडमी है यहां पर दो इवेंट होने है एक इमेंट बैमिंटन को होगा और दूसरा इवेंट टेबल टेनिस को होगा हम उनको बता दे कि बैमिटन में साइना नेवाल से लेकर तमाम ऐसी प्रत्वाइए यह देश देखने के बाद ओलंपिक में साइना नेवाल से लेकर पीवी संदुष सब ने पदक हासिल किये तो इस तरी इस तरीके से अगर देखा जाये तो मौका मिलेगा लोगों को इस तर चीन और अमेरिका का दबा जो है जापान का दबा जो है कोरिया रूस का जो दबा है वो उलंपिक में पॉइंट सेबल पर बनाए रहा था लेकिन पिछले पांच साल की बात करें तो भारत दे अपना दबदा जो है वो प्लाइंट सेबल पे आप बढ़ाना सुरू किया है क स्वच्छा कर्मियों की तयारी किये गई है कि गई है इंडोर में बैर्मिंटन टेबल टेनिस के लावा गुरु गोविन सिंग स्पोर्स कॉलेज में एथलीक्स और इसी वेन्यू पर हाकी फुटबाल के भी इवेंट आयूत किया जाएंगे हाला कि महिला फुटबाल का है इकाना स्पोर्स सिटी के फुटबाल ग्राउंड पर होगा बागे कर बात करें तो गोरपुर में वाटर स्पोर्स का इवेंट होना है इसी तरह वारा रसी का एक वेंडियों है आयए टी बनारस जहां पेकुस्ति की जो है वो इवेंट्स आयजू दोगा उसके बाद के आठ दिनों में ये मिंट बनाया गया है पट्रीस मैसे की आज सुवात चुकी है और समापन तीन जून को बनारस में होगा इशा जी विवेक तो कहीं ना कहीं इन्हें खेलों का फाइदा नैशनल स्थर पर भी मिल सकता है भारत को कि बिल्कुल इससे 208 विद्याले के अथ्लीट भाग ले रहे हैं साथ आलीश से ज्यादा अथ्लीट से आपे भाग ले रहे हैं पंद्रह सो वाल इंटियर लगे हैं उनको सुविधाय देने में उनको सिवाई दिर में डॉक्टर की बकाइदा टीम लगी हुए है चिकिस्त गौतम बुद्दगर अगोरापुर में होने कुल 15 वेन्यूस तयार किये गये हैं इन 15 वेन्यूस पे 21 इवेंट्स के जो इवेंट्स आई होंगे खेलों के और 25 महीं से 3 जून तक यह इवेंट्स चलेगा और इससे प्रदेश के खेल संकृत में भी बढ़ावा मिलेगा लो आईने क gift form बच्नको मिलेगा इने अथलिट्स का मिलेगा तो साहित होंगे आगे बढ़ने के लिए आगे बढ़ेंगे परने असतर पर वे खेलेंगे नामर्वा रुसं करेंगे प्रदेश का नाम रुसंएख उस जो अबाद राश्ट्री गंचरा प्रンネル पर उनको मौका मिल विवेक तो कहीं ना कहीं इन खेलों का एक बड़ा फाइदा मिलेगा भारत को इस ख़बर पर जुन्दे के लिए धन्यवाद विवेक तो आपको बता दे आज पीम खेलों इंडिया का शुभारम करेंगे वहीं इस खेलों इंडिया में आपको पता दे कुल 21 गेम है इन 21 गेमों में बैडमिंटन जैसे गेम है वहीं इन गेमों का कहीं न कहीं आगे के जो नैशनल स्थर पर प्रतियों के दाये हैं उस पर भी फाइदा मिल सकता है वहीं उन गेमों में भी कहीं प्रतिभाय जो है वो निकल कर सामने आ सकती है इस खेलों इं में व्यापक स्तर पर सेक्स रेकेट चलाया जा रहा था इसकी सूचना मिलने पर डी सीपी ट्रांस हिंडन और एसीपी इंदरापुरम के साथ पुलिस बलने एक साथ च्छापे मारी की है यह च्छापे मारे में बड़ी तादात में यूवक और यूवतियों को मौके से पकड साथ है डी सीपी का कहना था कि पैसिफिक मॉल में संचालित नौ स्पा सेंटरों में लड़कियों से देवयपार करानी की सूचना इपराप्थ हो रही है मुखबर भेज कर वेरिफाई कराया गया इसके बाद कारवाई भी की गई पुलिस टीम ने मौके पर सो लोगों को पकड़ा है जिन्हें पूछताच के लिए ठाने लाए गया के सभी गाजियाबाद नौइडा सहित दिल्ली एंसियार के शहरों के रहने वाले बताई जा रहे हैं कस्टमर यहां स्पा कराने आते थे और उन्हें देवयपार का ओफर किया जाता था सूचना ये भी है कि 69 लड़कियों में कुछ विदेशी यूवितियाबी है पुलिस पोचताज में जुटी है कि आखेर ये गंदा दंदा कब से चल रहा था और इसका मास्टर माइन कौन है आज दिनांग 24 माई 2023 को थाना लिंक रोड में इस सित पैसिफिक मौल के अंदर चलने वाले स्पास इंटर्स पे ये सूचना प्राप्त हुई थी कि स्पास इंटर्स की आड में यहां पे अनैतिक देवयपार का धंदा किया जा रहा है इस सूचना के आधार पे ACP साहिवाबाद के निर्देशन में टीम गटित करके जब वहां पे छापा मारी की गई तो वहां से आठ स्पास इंटर्स ऐसे पाये गए जहां पे आपत्ती जनक इस्तिती में कुछ लोगों को तता आपत्ती जनक बस्तियों के साथ वहां पे कई सारे लोगों की बरामद्दी हुई ये इस ऑपरेशन में कुल साथ महिलाओं तधा 49 पुरुषों को हिरासत में ले आ गया इन सभी से अभी पूष्टाज की जा रही है इस पूष्टाश में प्रकाश में आने वाले सभी स्पास सेंटर के जो मालेक मैनेजर इत्यादी है इ लखनव में खाटुशयाम मंदिर के पास क्यलाशपुरी मंदिर आश्रम में प्र्यागराज की मूछना और सपना पाठक की 19 मैं को हत्या कर दी गई थी मैला की हत्या प्रॉपर्टी को ले करके गई थी हत्या आश्रम के 104 साल के महंत राम सुमन चतुरवेदी की बेटी दाम और नाती ने की थी पुलिस ने इसका खुलासा करते हुए चार लोगों को गरफतार कर लिया है वहीं पुलिस ने बताया कि मंदिर के प्रॉपर्टी पर सपना का हग बढ़ता जा रहा था जिस वजह से दामाद बेटी को छोटे-छोटे खर्चों के लिए सपना के आगे हा कारी मिली थी जिसके बाद शव बहार निकल वाया गया और पोस्ट मार्टम के लिए भेज़ दे गया पोस्ट मार्टम में पता चला है कि सपना की हत्या की गई थी वहीं ADCP सेंट्रल मनीशा सिंग ने सपना की हत्या में महंत राम सुमन चतुरवेदी के साथ बेटी शीला मिश्रा दामाद उदै मिश्र और नाती उदै भवान मिश्र को गरफतार कर लिया है तो आपको बता दे महंत ने गोशाला में जो बेटी ती उसका सब रफनाया था वहीं अब आश्रम की पापर्टी के लिए महिला की हत्या की गई थी इस बात का खुलासा किया गया है अब पुलिस की तरफ से आपको बता दे जो महंत की बेटी दमाद और नाती थे उन्होंने ये मडर किया था वहीं मडर के पीछे की वज़ा जो वसीहत है जो पैसा है वो बताई जा रही है तो वहीं अब शव को निकाल कर जो पुलिस है शव को पोस्ट माटम के लिए भेच चुकी है और अब इस मामले में क्या कुछ खुलासा होता है ये देखने वाली बात होगी आपको बता दे वहीं इस मामले में कहीं ना कहीं पैसों को लेकर वज़ा बताई जा रही है जिसको लेकर ये हत्या की गई है कहा जा रहा था कि जो दमाद बेटी के छोटे छोटे खर्चों को लेकर जो सपना जो मृतिका थी उसके सामने हाथ फिलाने को लेकर वो परिशान था उससे छोटे छोटे खर्चों को लेकर उससे पैसे मांगने पड़ रहे थे जिससे आहत था उसने उनकी हत्या कर दिया आपको पता दे वही पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए अब चार लोगों को गरफतार कर लिया है वही हत्या आश्रम के 104 साल के महंत राम सुमन चतुरवेदी की बेटी दामाद और नाती ने की थी वही इस मामले में ये खुलासा हुआ है कि जो महंत राम सुमन चतुरवेदी हैं उनकी बेटी दामाद और नाती ने ये हत्या की है वही अब इन चारों को गरफतार कर लिया है पुलिस ने अब पुलिस इनसे पूशताच करेगी वही अब इस पूशताच में क्या कुछ निकल कर आएगा सामने क्या कुछ बड़ा खुलासा निकल कर आएगा ये देखने वाली बात होगी बता दे आपको 16 माई के दिन सपना आश्रम आई थी 21 माई को पुलिस को गोशाला में एक महिला को दफनानी की जानकारी मिली थी जिसके बाद शव बहार निकलवाया गया और पोस्ट माटम के लिए बेजा गया जिसके बाद ये खुलासा हुआ था कि जो ये शव है वो सपना का है वही अब इस मामले में पुलिस ने चार लोगों को गरफतार कर लिया है और इन चार लोगों से अब पुलिस पूछताच कर रही है अब इस पूछताच में क्या कुछ सामने निकल कर आएगा इस ख़बर पर जानकारी के लिए हमारे साथ कलीम जूड़ चुके है तो कलीम क्या है पूरा मामला इस पूरा मामले में पास लोगों को ग्रफतार किया जाए लेकिन ग्रफतारी के बाद इस खुलासा हुआ है कि जो महिला थी परियागराथ की रहने वाली सब्सक्रापाथ है उसका जो है जिस तरीके तर नज्टी का महंद से पढ़ गाई थी उन नज्टी कियों को लेकर जिस तर जो ची नाती और पोते थे और बेटी थे उन लोगों ने मुल कर उसकी हट्टाय की थी जिसके दरान उसकी मौत हो गए थी मौत होगे के बाद इस तरीके तर उसके इसको को महीं जो है मंदर परिशर में ही दफना जिया गया था लगाताथ जो महंद है उनके दवारा पुलिस को कुम्रा किया जा रहा था जिशyeong गए जाए जोिसके तरानत जाए जाए कि दशक्ताया बिदा गए उसकी होई जोग्सित थी सिर्ख पplessते हों पर घोड के निसान नहोने की भीबात सामने आही जिए पिल्हा हुलारीक बिद्ध हिलाए निस divert जुगोँ जो मिल्कर भुलीन कि उसके भाई की थारीग के आथार पर हच्चे का मुकदमा ज़गा था ज़गा तभी पोलिस में इस मामले को गंविर्टा से लेते हुए महांद समय उसके जो बेती है दामाद है और जो नाथी है उसको उत्रफ्तार किया था और उसे पुर्साज भी किए तो पुर्साज भी जो इस भज़न को पुबोल भी का लिया जो लोगों ने किस तरीके से लिए ती लेकिन उसके लगातार मंदिर में आती जाती लेकिन हो ती दोरान उसकी नजज़िक है जो महांद है जिन्के उसके पढ़ गई थी और उसके द्वारा उस प्रोपर्टी पर दावा दितू का दितू कि जा रहा था ता इस तरीके से पुलिस ने चाहिए बमूर भी ह Clifford को उसके अऀसा म्म जा वाद की है तो प्रोपर्टी सрही होग पुलिक हो इस ठीज साथ बास प्रीज को लेकर अच्या कर लिया तो अच्छान वाज़ जा रहा है व्याजिक पुलिस ने चार लोगों को गरफ्तार कर लिया है इस मामले में क्या बड़ा खुलाजा हो सकता इस मामले में तुझे खुलाज दो का पहले पेले महमले में ne तो हम जा रहा था तो है वहां कर देडियाisol सिह कि अपने रही हो इवaty तो पुस्तास की गई तो पुस्तास में जो खुलाते हुए, खुलाते हुए एक चौखाने वाले के आखिर कार्ज जहां प्रणनाथी कोतों के साथ, महांध जीर जिनके उम्र एक पच्टार पाले बो रह रहे थे, आप उसका संबन, जो शपकन वर्षिये महिला थी, सपना प जो कि उनके जो को गिती है और पोटे लोको पुंगुन्ना गवारा गुजर रहा हुए, इसको लेका दामा, जेती हुए, पोटे समेट सभी नहिल कर इस पहत्याकान को अंजाम जिया और इस मामले में बड़ी बात यह है कि पुलिस को लगातार गुम्राश किया जाता रहा जिए पुलिस को अगर इस मामले की कोई जानकारी धी रही द 주고 अगर जस तरीके में बड़ा गरई गुजर रहा तो ऐन लोगोंते है लेकर इन इन तभ ही ममलें को लेका को लेकर लिग जडिया ख़नाना को लेकर लिगातार को लेके लीकर जिवरी पुम्राश की जड़ाय त जी बिल्कुल अब इसमें क्या कुछ निकल कर सामने आता है देखने वाली होगी बात होगी इस खबर पर जिणने के लिए धन्यवाद करें तो आपको तो आपको पता दें महंत की बेटी दमाद पर हत्या का रोप लगा है महंत ने गोशाला में दफनाया था सब वही अब इस मामले में क्या कुछ निकल कराता है वो देखने वाली बात होगी वही हमीरपुर के फॉरेस्ट पार्क के जंगल में घूमने आए यूवक यूवितियो का वीडियो बनाकर जोर जबलदस्ती करने के मामले में विशेश नियाधिस दकैती कोर्ट पीकी जयंत की अदालत ने पांच आरोपियो को दोशी करार दे दिया है पता दे किस मामले में पुलिस ने बारा आरोपियो को जेल भेजा था अब अदालत ने इस मामले में पांच आरोपियो को दोशी करार दिया है दोशी करार कर देते वही अभी आरोपियों पर पांच-पांच हजार रुपे का जुर्मान भी लगाया गया है गाजियाबाद में ट्राफिक पुलिस के तमाम प्रयासों के बावजूत लगातार ऐसे वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिनमें यूवार ट्राफिक नियमों की अंदेखी और उलंगन करते हुए नजर आते हैं एक वीडियो सामने आया है जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक स्कूटी पर छे लोग सवार है वीडियो गाजियाबाद के कोतवाली शेत्र का बताया जा रहा है ऐसे ही देहात और लौनी चेत्र के भी वीडियो हैं जा मोटर साइकल पर यूवा स्टन्ट कर वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर फेमस होने के लिए जानलेवा कोशिश करते हैं वही गाजियाबाद के ट्राफिक ADCP रामानंद कुश्वाहा ने बताया कि दो पहिया वाहनों से हो रहे हाथसों की संख्या ज्यादा है और इस हाथसों में कई वाहन चाहलकों की मौत भी हुई है जिसको लेकर विशेश अभ्यान चलाया गया जिसमें अब तक 6342 वाहनों का चलान काटा जा चुका है उलंगन करते हुने जारा तो उस पर किस तरह से कारवाई करते हो क्या कुछ संदेश आप देना चाहेगे देखिए लगवाद हम लोगों ने 200 स्कूलों का कभर किया है स्कूल और कालेज जहां पर होने आवेर्नेस प्रोग्राम चलाया है और इस पर जो भी सोशल मेडिया प और इसको लोग कुछ एसी एक बैर ने उमर के लड़के हैं जो इनको लोग पसंद भी करते हैं इसपर हम वरोप रजाने के लिए अभ्यान भी चला रहा है करवाई भी कर रहा है और इससे हमारे लोगों संदोध भी है कि इस पर अपनी जान लोखे में न डालें कोई स्टै नहीं देश और दुनिया की तामाग खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार। टीवी सच साहस सरुकार।